जैसे आपको पास्ट के लिए तो वाज वर का यूज़ करना पड़ेगा, प्रेजेंट के लिए is to be, am to be, are to be, इस प्रकार से, ठीक है। हमने यहाँ पर विल बी के बाद एक ऑब्जेक्ट रख दिया। यहाँ हमने इस वाले वाक्य में हमने विल बी के बाद एक वर्ब की आईएनजी फॉर्म रखी और थर्ड वाले में हमने विल बी के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म रखी। जितनी आप लोगों को पॉसिबिलिटी दिखानी है आप दिखा सकते हैं, can be या Could be या may be या माइट बी। वेलकम गाइस, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आप लोग जानने वाले हैं मॉडल के साथ हम बी का यूज़ कब करते हैं। जैसे will be, can be, should be, may be, might be, must be, more different structure with to be. To के, टू के साथ जब हम बी का यूज़ करते हैं तो उससे किस प्रकार के स्ट्रक्चर बनते हैं ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग देख रहे हैं daily english for all. देखिए सब कुछ ठीक हो जाएगा, एवरीथिंग विल बी फाइन, ठीक है, एक सेंटेंस बन गया। मैं बाजार जा रहा होऊंगा, I will be going to the market. यहाँ पर देखिए विल बी, ठीक है, और यहाँ पर भी विल बी, उसके बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म। अब देखिए उसे पार्टी में बुलाया जाएगा, he will be invited to the party, यहाँ पर भी विल बी, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। तीनों ही सेंटेंस बिल्कुल अलग हैं, जबकि विल बी का यूज हो रहा है। हमने यहाँ पर विल बी के बाद एक ऑब्जेक्ट रख दिया। यहाँ हमने इस वाले वाक्य में हमने विल बी के बाद एक वर्ब की आईएनजी फॉर्म रखी और थर्ड वाले में हमने विल बी के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म रखी। तो आइए जानते हैं ऐसा क्यों है। देखिए विल बी का यूज़ करते हैं स्टेट ऑफ बीइंग को दिखाने के लिए। रूल है सब्जेक्ट, विल या शैल किसी का यूज़ करें, आई वी के साथ शैल का यूज़ कर सकते हैं, बाकी सभी के साथ विल का, या फिर आप लोग सभी के साथ विल का यूज़ कर सकते हैं स्पोकन में, ठीक है। मैं दुनिया का सबसे भाग्यशाली आदमी बनूंगा, I will be the luckiest man in the world. तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, कोई क्रिया नहीं हो रहा, कोई काम नहीं हो रहा है, ठीक है, सीधा बताया जा रहा है, स्टेट ऑफ बीइंग बताया जा रहा है। जैसे कि तुम्हें देखकर हर कोई खुश होगा, एवरीबॉडी विल बी हैप्पी, इतना समझिए, एवरीबॉडी विल बी हैप्पी, हर कोई खुश होगा, ठीक है। क्या कुछ किया जा रहा है? नहीं, कुछ नहीं किया जा रहा है। एवरीबॉडी विल बी हैप्पी, हर कोई खुश होगा, ठीक है। अब देखिए टू सी यू, तुम्हें देखकर, यहाँ कोई क्रिया नहीं हो रही। ये जो टू सी यू है, जो हमने इन्फिनेटिव का यूज किया है तुम्हें देखकर, वाक्य तो यहाँ तक कंप्लीट है, एवरीबॉडी विल बी हैप्पी, हर कोई खुश होगा, ठीक। लेकिन हमें ये भी बताना है कि तुम्हें देखकर, तो क्रिया लगा देते हैं टू सी यू, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट, फ्यूचर कॉन्टिन्यूस में हम यूज़ करते हैं विल बी का सब्जेक्ट, उसके बाद विल बी, उसके बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म, जिसे वी फोर भी कहते हैं। वो काम कर रही होगी, शी विल बी वर्किंग। मैं बाजार जा रहा होऊँगा, I will be going to the market. ये तो क्लियर है आप लोगों को फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस। अब देखिए सिंपल फ्यूचर जब पैसिव बनाया जाता है, सिंपल फ्यूचर का सब्जेक्ट, उसके बाद विल बी, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। आपके द्वारा इस काम को किया जाएगा, यहाँ से लीजिए इस काम को किया जाएगा, तो ये हो जाएगा this work will be done, ठीक है, और उसके बाद बाय यू मतलब आपके द्वारा। अब देखिए उसे पार्टी में बुलाया जाएगा, he will be invited to the party. तो आप लोगों को इतना समझ में आ गया कि विल बी के बाद जब आईएनजी फॉर्म है तो इसका मतलब वो फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है। अगर विल बी के बाद कोई ऑब्जेक्ट है, कोई नाउन है, सिंपल सेंटेंस है। अगर विल बी के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो वो सिंपल फ्यूचर का पैसिव है, ठीक है। इतना क्लियर है? देखिए इससे बेहतर और क्या हो सकता है, what can be better than this. यहाँ can be का यूज हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर हम वर्ब, ये जो बी है ये वर्ब की तरह यूज कर रहे हैं। बी एक वर्ब भी तो है जिसका मतलब होता है होना, ठीक है। वह गायक हो सकता है, he can be a singer. तो कैन का हम यहाँ पर यूज किस प्रकार से कर रहे हैं? कैन का हम यूज करते हैं पॉसिबिलिटी दिखाने के लिए भी, ठीक है, ये भी याद रखना। जब हम पॉसिबिलिटी दिखाते हैं जनरल, जो कि जो चीज़ हो सकती है जनरली, तो उसके लिए हम can be का भी यूज़ करते हैं। तो he can be a singer, वो गायक हो सकता है, या हम काबिलियत भी बता सकते हैं कि वो गायक हो सकता है, उसके पास ये एबिलिटी है, ठीक है। वे दोस्त बन सकते हैं, दे can be friends. यहाँ पर हम पॉसिबिलिटी भी बता रहे हैं, या फिर हम कहें वे जो लोग हैं वो इस प्रकार से रह रहे हैं कि वो दोस्त बन सकते हैं, ठीक है, इस प्रकार से जनरली ऐसा हो सकता है। इससे बेहतर क्या होना चाहिए? अब देखिए should be, what should be better than this. अब देखिए यहाँ पर ये काम किया जाना चाहिए, this work should be done. यहाँ पर should be का यूज़ किस लिए किया? should be के बाद हमने एक ऑब्जेक्ट रख दिया, ठीक है। यहाँ should be के बाद हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म रखी, डू डिड डन, ठीक है। तो ये पैसिव का सेंटेंस है, this work should be done, ये काम किया जाना चाहिए। इससे बेहतर क्या होना चाहिए? यहाँ पर ये पैसिव नहीं है, याद रखना, क्योंकि इस, अगर ये पैसिव होगा तो यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी should be के बाद, ठीक। जैसे कि आपको मेरे साथ होना चाहिए, you should be with me, state of being, ठीक है, ये पैसिव नहीं है, you should be with me, आपको मेरे साथ होना चाहिए, यहाँ कोई क्रिया थोड़ी ना हो रही है, तो इतना क्लियर है। नेक्स्ट, मैं एक इंजीनियर बन या हो सकता था पर नहीं बना। I could be an engineer but I didn't. मैं एक इंजीनियर हो सकता था या बन सकता था पर नहीं बना। तो यहाँ पर कभी कभार कंफ्यूजन होती है जो व्यूवर्स होते हैं, जैसे Could be है, इसका हो सकता है का सेंस भी आता है, हो सकता था का भी सेंस आता है Could be से, ठीक है। तो मैं आप लोगों को क्लियर करता हूँ। देखिए, he could be in the park but he is not, वो पार्क में हो सकता है बट ही इज नॉट, पर नहीं है। He could be in the park but he was not, ठीक है, वो पार्क में हो सकता था पर नहीं था, ठीक है। क्या समझ में आ रहा है? यहाँ पर हम पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं, ठीक है, Could be से ऐसा हो सकता था या ये हो सकता था, इस प्रकार से, ठीक है। लेकिन यहाँ ध्यान दो कि जब हम कह रहे हैं बट ही इज नॉट, तो इस Could be का मतलब हो गया सकता है, वो पार्क में हो सकता है, he could be in the park but he is not. इसकी वजह से ये क्या है, इज एम आर क्या दिखाता है, प्रेजेंट को दिखाता है, वॉज वर क्या दिखाता है, पास्ट को दिखाता है। तो यहाँ पर इज एम आर की वजह से, इज की वजह से ही इज नॉट, तो ये हम सकता है का सेंस समझ रहे हैं, और ही वाज नॉट मतलब कि सकता था का सेंस समझ रहे हैं कि वो पार्क में हो सकता था। अगर हम सिर्फ इतना ही बोले he could be in the park, ठीक है, इतना ही बोले और आगे का सेंटेंस ना बोले, तो इसका दोनों मतलब हो सकता है, मतलब कि वो पार्क में हो सकता है ये भी मतलब है, वो पार्क में हो सकता था ये भी मतलब है, अगर हम ये आगे की लाइन ना बोले, ठीक है। तो इतना आप लोगों को क्लियर है। लेकिन जब आप कन्वर्सेशन करेंगे किसी से तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि इसका मतलब हो सकता है या था। जिस बारे में टॉकिंग हो रही होगी आप लोगों की, उससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप पास्ट की बात कर रहे हैं या प्रेजेंट की, ठीक है। तो ये कन्वर्सेशन पर डिपेंड होता है। देखिए, इस पत्थर को तोड़ा जा सकता है, this stone can be broken, मतलब ये जनरल पॉसिबल है कि इसे तोड़ा जा सकता है, पॉसिबिलिटी यहाँ दिखाया जा रहा है can be से। This stone could be broken, less possibility है, संभावना कम है इस पत्थर को तोड़े जा सकने की।
This stone may be broken, fifty fifty, may be मतलब फिफ्टी फिफ्टी चांस है तोड़े जा सकने के इस पत्थर को। This stone might be broken, बहुत ही कम चांस है कि पत्थर टूट जाए, ठीक है, जब माइट बी का यूज़ करते हैं। तो इतना आप लोग को पता चल गया। जितनी आप लोगों को पॉसिबिलिटी दिखानी है आप दिखा सकते हैं, can be या Could be या may be या माइट बी। इस मशीन को ठीक किया जा सकता है, आप कह सकते हैं this machine may be repaired, might be repaired, could be repaired, must be repaired. Must be जब कहते हैं मतलब कि ठीक, जरूर ठीक किया जा सकता है, ठीक है, जरूर ठीक हो जानी चाहिए, इस प्रकार से भी कह सकते हैं। तो आप लोगों को जितनी पॉसिबिलिटी दिखानी है आप लोग दिखा सकते हैं, may, might, कुड, मस्ट, जितनी भी आप लोगों को रिक्वायरमेंट है। मॉडल इसीलिए तो होते हैं। अब देखिए पैसिव इन्फिनेटिव जो कि to be आता है ना वाक्यों में, वो दिखा, देखिए मुझे उसके साथ रहना है या होगा, I have to be with you, ये क्या है, ये पैसिव है, ठीक है, और कौन सा, इन्फिनेटिव का, तब हम to be का यूज़ करते हैं। I have to be with you, मुझे उसके साथ रहना है या रहना होगा। हैव to be का यूज़ करते हैं मतलब कि मजबूरी है, ठीक है, इस सेंस में हम यूज़ करते हैं हैव to be का। वो एक गायक होने को है, he is to be a singer, he is to be a singer, मतलब कि वो एक गायक होने वाला है, बनने वाला है, इस सेंस में इज to be का यूज़ करते हैं, am to be, are to be, इस प्रकार से, ठीक है, was to be, were to be. जैसे आपको पास्ट के लिए तो वाज वर का यूज़ करना पड़ेगा, प्रेजेंट के लिए is to be, am to be, are to be, इस प्रकार से, ठीक है, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। देखिए ये मोबाइल ठीक किया जाना है, this mobile is to be repaired, या फिर हम कहें ये मोबाइल ठीक होने को है, या हम कहें ये मोबाइल ठीक किया जाना है, बात तो एक ही है, ठीक है, होने को है या ठीक किया जाना है, मतलब कि कोई काम अभी बाकी ही है। कहने का सौ, ओ, सीधा मतलब यही है कि कोई काम बाकी है। तो इन्फिनेटिव पैसिव पे और वीडियो चाहिए डिटेल में तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं इन्फिनेटिव के पैसिव पर एक वीडियो जरूर बनाऊंगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद है आप लोगों के लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।